Hello and welcome in DGpik और आज आप दोस्तों के साथ शेयर कर रहा हूँ 2024 calendar full HD full calendar January to December. बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त और अमेजिंग ये आपको calendar मिलने वाला है। इसको एडिट कैसे करना है वो सब भी आपको बताने वाला हूँ, अलग अलग कैसे एडिट करना है और इसके हम पेपर जो पूरा एक calendar रहता है वो हम कैसे क्रिएट करेंगे, जैसे लाइक दिस इस तरह से और कुछ इस तरह से। तो ये सब इस वीडियो में बताने वाला हूँ, न्यू न्यू आइडियाज आपको देने वाला हूँ। तो अभी जो है वो कुछ बारह दिन तेरह दिन रहते हैं न्यू ईयर को, तो उससे पहले आप ऐसे कैलेंडर्स क्रिएट कर सकते हैं अपने कस्टमर के लिए। तो कैसे क्रिएट करना है जल्दी से आपको बताता हूँ। ये calendar भी पूरा आपको देने वाला हूँ। वीडियो का इस पूरे फाइल्स का लिंक, PSD का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप इजिली डाउनलोड कर सकेंगे और इजिली फिर एडिट भी कर सकेंगे। तो वीडियो को पूरा देखें ताकि आप इजिली से एडिट कर सकें। डाउनलोड तो आप अभी कर लेंगे, पर उससे पहले अभी तक आपने हमारे चैनल DGpik को SUBSCRIBE नहीं करा तो जल्दी से कर लें ताकि आने वाली मेरे सब वीडियोस आपको आसानी से मिलती रहे और आप देख सके, डाउनलोड कर सके और सीख सकें everything for graphic designing every day. So बिना टाइम वेस्ट किए हम जाते हैं हमारी पोस्ट के अंदर जो हम आज आपको देने वाले हैं। तो मैं आपको देने वाला हूं 2024 का A four template calendar planning. तो पूरा ए फोर calendar है जिसको आप देख सकते हैं। तो ये जनवरी से जनवरी फरवरी मार्च टोटल है और मैंने ये calendar भी देखा है कि सब कुछ करेक्ट है, कोई प्रॉब्लम तो मतलब ऐसा तो कुछ नहीं है कि कुछ भी चेंजेस तो नहीं है। तो ठीक है, मतलब जो इसके डेट वगैरह रहते हैं वो भी। तो मैंने फिर अपने calendar से मैच करके देखा तो ये फर्स्ट जो है जो जो 24 न्यू ईयर आ रहा है वो मंडे को आ रहा है, तो फर्स्ट मंडे, तो इधर भी मंडे ही है, तो बिल्कुल करेक्ट है, बिल्कुल आ, सही है। ठीक है, तो उसके बाद अभी हम एडिट कैसे करेंगे, तो इसकी साथ वाली PSD आपको ये प्रोवाइड हम आज करने वाले हैं। ठीक है, तो ये calendar इस टाइप का कुछ है। तो अभी इसके आगे आपको सब कुछ एडिट करना है जो भी आपको चाहिए। ठीक है, तो एडिट करने के लिए सिंपल आपको जो है ये पूरा पूरा फाइल्स मिल जाता है, वो आप एडिट कर सकते हैं। जैसे कि इसके अंदर जनवरी, यहाँ पर आप देख सकते हैं सारे सारे फोल्डर आपको शो होते हैं, जनवरी फरवरी और अलग अलग करके। ठीक है, तो हम सबको हाइड करते हैं और अभी हम सिर्फ जनवरी वाले को ऐड हाईलाइट करते हैं। तो आप देख सकते हैं इस फोल्डर के अंदर आपको मिलेंगे वीक्स, डे जो ऊपर ऊपर लिखे हुए हैं। ठीक है, और ऊपर जनवरी और वीक्स डेट एंड नीचे ऊपर जो ये A four template calendar planning लिखा है, ये सब ये हाइड हो जाएंगे उसी से हाईलाइट। उसके बाद डेज जो नंबर्स लिखे हुए हैं, उसके बाद लाइंस जो यहाँ पर दी हुई है, उसके बाद इसका बैकग्राउंड। ठीक है, तो उसके बाद बैकग्राउंड कलर जो बिल्कुल ही वाइट जो बैक में है। ठीक है, तो आप ये दोनों हाइड करना चाहते हैं तब भी आप कर सकते हैं, अपने पसंद का कलर दे सकते हैं पूरे calendar के ऊपर। ठीक है, तो अभी हम इसको एडिट कैसे करेंगे, मतलब अलग अलग जगह यहाँ पर भी आप इसको प्रिंट कर सकते हैं, वो भी आपकी मर्जी चाहे। ठीक है, जैसे कि इसकी लाइन हमें नहीं चाहिए वो हम रिमूव कर देते हैं। उसके बाद ये जो calendar लिखा है ए फोर, इसको हम यहीं पर रख के वीक डेज के ऊपर क्लिक करके मास्क अप्लाई करके इसको आप रिमूव कर सकते हैं, जैसे कि लाइक दिस। तो अभी आपका बिल्कुल क्लियर हो चुका है। ओके, बट अभी आपको जो है वो एक ऐसा calendar यहाँ पर भी आप प्रिंट कर सकते हो, बट आपको एक ऐसा calendar ए फोर साइज मतलब बड़ा चाहिए, इस कुछ इस टाइप का, ठीक है। calendar आपने देखा होगा कुछ इस टाइप का रहता है, या जो जो है ना टेबल के ऊपर पड़ा रहता है वो तो कुछ इस टाइप का रहता है, बट जो बड़ा वाला होता है ए फोर साइज़, बल्कि ये इसको ए थ्री साइज़ बोलेंगे, बड़ा सारा होता है, दो फुट हाइट रहता है इसका, एक फुट चौड़ा रहता है ऐसा। तो उसके लिए आप ऐसा वाला यूज़ करेंगे। तो इसके लिए हमें करना क्या है, तो मैं इसके लिए न्यू लेता हूँ और ए फोर साइज़ ही फ़िलहाल लेता हूँ, बाकी आप अपने हिसाब से अपने कस्टमर के अकॉर्डिंग आप चूज़ कर सकते हो। तो मैं इसको जो है वो ए फोर साइज़ लेता हूँ और खड़ा फोटो टाइप इसको आप कह सकते हैं। एंड नेक्स्ट अभी आपको करना है कि आप ये पूरा जनवरी वाला ही हम बना रहे हैं, तो इस जनवरी वाले पूरे फोल्डर को हम उठाएंगे और अपने इस जो है वो जो अभी हमने ए फोर क्रिएट करा है साइज़ उसको अंदर हम ले जाते हैं, ठीक है। और हमें चाहिए यहाँ पे, जैसे कि मैंने पहले आपको बना के दिखा रखा है, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसको एडजस्ट कर लेंगे, इसको एज अ सेंटर कर लेंगे, यस एंड ओके। अभी आपकी मर्ज़ी चाहे तो आप इस पूरे फोल्डर्स को कंट्रोल टी और इसको आप इधर रखें और नीचे इमेजेस दें, आपकी मर्जी चाहे तो जैसा भी आप करना चाहे तो कर सकते हैं। अच्छा, इसके अंदर दो चीज़ें हैं, यहाँ पर ही आप दो काम कर सकते हैं। एक तो आप एक पूरे पेज के ऊपर दो मंथ दे सकते हैं, ऐसा मैंने देख रखा है, दो दो मंथ भी हैं, तो आप पूरा पूरा फोल्डर न्यू से क्रिएट करें, सॉरी डुप्लीकेट कर लिया, और उसके बाद भी आप यहाँ पर आप देख सकते हैं हम इसको डुप्लीकेट करके ऊपर लेके जा रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर रख सकते हैं। और मुझे लग रहा है इसका बैकग्राउंड है तो वो बैकग्राउंड भी हम रिमूव करते हैं। यस, बैकग्राउंड रिमूव कर रहा तो अभी हमें ये ऊपर भी सही से शो हो रहा है, ठीक है। तो अभी ऊपर वाले को हम थोड़ा सा नीचे लेके आते हैं यहाँ पे, ओके। तो अभी आप इसका जो है वो नंबर चेंज कर सकते हैं, जैसे फरवरी लिख सकते हैं, जनवरी ऊपर और फरवरी नीचे, तो इस टाइप से भी आप एक पूरे पेज के ऊपर दो लिख सकते हैं। तो ये एक सिंपल बनेगा, बट ऐसा लोग नहीं रखते हैं, नीचे calendar देते हैं एंड ऊपर की तरफ कुछ भी इमेजेस देते हैं, जैसे कि मैंने आपको यहाँ पर कुछ इस टाइप के इमेजेस लगा के दिखाया है, या कुछ इस टाइप के, या जो भी लोगों ने अक्सर अक्सर मेरे घर में अक्सर रहते हैं, कोई कंपनी बनाती है तो वो अपने प्रोडक्ट के जो है वो आ, मतलब इमेजेस वगैरह अलग अलग करके लगाती है। कंप्यूटर वाली है तो वो माउस लगाएगा, कंप्यूटर लगाएगा, अपने आईटी, अपना दफ्तर के एक एक जनवरी फरवरी इस तरह से वो अलग अलग मंथ पे पेज पे डिफरेंट डिफरेंट फोटो लगाएगा। तो उस तरह से आप लगाना चाहते हैं, अपने कस्टमर को लगा के देना चाहते हैं तो आप इसी पे क्लिक करें, बैकग्राउंड मतलब बल्कि ऊपर ऊपर रखें यहाँ पे, एंड फाइल में जाएं, प्लेस लिंक, और अभी आपके पास जहाँ पर भी इमेजेस वो है वहाँ पर आप जाएं। तो मैंने ये जब आपको पता है ऐसे वाले सारे क्रिएट कर रखे, तो यहाँ पर है यूज़ डाटा, और मैंने एक फ्रेम क्रिएट कर रखा है, रात को मैंने सेव करा था, यस ये वाला फ्रेम है, ठीक है।
मास्क फ्रेम ओपन करते हैं इसको, डबल क्लिक एंड ओके। तो आपको ये वाला फ्रेम भी साथ में मिल जाएगा अलग से, मास्क फ्रेम लिखा होगा, वो भी आप फाइल डाउनलोड कर सकते हैं। दो फाइल, दो लिंक्स मिलेंगे, एक ये PSD calendar A four size और एक ये वाला PSD, ठीक है। तो ये जैसे आप पीएनजी इंपोर्ट कर लेंगे यहाँ पे, तो इसके ऊपर ही क्लिक करके आपको file place link and photos कोई भी आपको पास जो भी रहेगा वो आप ऐड कर सकते हैं अपने कंपनी के अकॉर्डिंग, या जो भी आप इस तरह से रखना चाहते हैं वो आप दे सकते हैं। जैसे कि लाइक दिस, मैंने ये फोटो डाला है एंड उसके बाद इसी फोटो के ऊपर राइट क्लिक करना है एंड क्रिएट क्लिपिंग मास्क, तो वो इस मास्क के अंदर चला जाएगा। तो ये थोड़ा देखने में ना बहुत प्यारा लगेगा, आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा प्यारा लगने वाला है, ठीक है। आप फोटो को एडजस्टमेंट वगैरह सब कुछ आप कर सकते हैं, control T and flip horizontal भी कर सकते हैं कुछ यहाँ पर आ कुछ, तो बेटर वाला मुझे लग रहा है ज़्यादा बेटर फील दे रहा था। ओके एंड नेक्स्ट इसके बाद आप यहाँ पर कुछ भी और, और टेक्स्ट वगैरह भी ऐड कर सकते हैं, तो वो आपकी मर्जी है, टेक्स्ट एनी your text, ठीक है, वो आप रेड में दें या जो भी एनी your text here, ठीक है। तो उसके बाद आप इसको छोटा बड़ा जैसा भी रखना चाहें वो आप दे सकते हैं एंड ओके। और यहाँ पर जो है अक्सर लोग अपनी कंपनी का छोटा सा नाम करके यहाँ पर भी लिखते हैं, तो वो आपका जो भी मतलब अकॉर्डिंग रहेगा वो आप चेंजेस वगैरह थोड़ी बहुत कर सकते हैं। तो इस तरह से आपको calendar पूरा बना बनाया मिल जाता है। आपने जस्ट इधर से पिक करना है जनवरी फरवरी मार्च जो भी आपको रखना है सारे के सारे अलग अलग करके, तो उसके बाद ये कर सकते हैं, ठीक है। ये आपका एक पेज रेडी हो गया, अभी आपको दूसरा पेज रेडी करना है तो फोटो आपको और देना है, जैसे कि आपको जी बल्कि PSD भी जब मिलेगा आपको कुछ ये वाला तो बल्कि नहीं मिलेगा, आ, मिलेगा तो ये वाला, ठीक है, ओके। या आप दूसरा पेज बनाएंगे तो उसके लिए right click and replace content और अपना और कोई भी फ़ोटो ऐड कर लेंगे, मतलब उस कंपनी के रिलेटेड जो भी आपको उसने दे रखा है वो आप फ़ोटो ऐड करेंगे। नेक्स्ट पेज, ठीक है, उसके बाद टेक्स्ट और कुछ लिखना है तब भी, उसके बाद यहाँ पर आपके पास जनवरी वाला है तो जनवरी वाले को हम करते हैं रिमूव एंड उसके बाद आप फरवरी वाला यहाँ से फोल्डर लाइए और यहाँ पर इंपोर्ट करिए, उसके बाद आप हाईलाइट कर लेते हैं एंड बिल्कुल उसके अकॉर्डिंग आप जो है वो एडजस्ट एडजस्ट कर लेना ताकि छोटा बड़ा भी ना लगे, ठीक है। बल्कि मेरे ख्याल से तो आप बिल्कुल सभी के सभी आप पहले इंपोर्ट कर लो और उसके बाद एक साथ सबको छोटा बड़ा करो ताकि कुछ भी डिफरेंट जो है ना वो अलग अलग ना लगे। ओके, तो बिल्कुल सिंपल एंड अमेजिंग। आप यहाँ पर भी आके इसकी लाइंस वगैरह जो भी आपको नज़र आ रही है वो आप रिमूव कर सकते हो, बैकग्राउंड रिमूव कर सकते हो। हाँ, यहाँ पर लिखा है तो बैकग्राउंड्स भी और आप ऐड कर सकते हो, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर मैं और कुछ बैकग्राउंड्स देना चाहता हूँ, सॉलिड कलर एंड देखें वो बिल्कुल नीचे तक वो बैकग्राउंड कलर हमारा जा रहा है, ठीक है। तो लाइक दिस लाइक दिस ये वाला हम देते हैं। तो उसके बाद आप देखते हैं इसका बैकग्राउंड है जो इन नंबर्स का है, तो वो भी आप देख सकते हैं रिमूव हो, हो गया। तो यहाँ तक ये चीज़ भी आप रखना चाहे तब भी ठीक है, और इसका बैकग्राउंड रखना चाहे तो भी ठीक है, और टोटल बैकग्राउंड रखना चाहे तो भी। तो आप इजीली अपने अकॉर्डिंग आप काम कर सकते हैं। Thank you so much for watching. देखते रहिए, डाउनलोड करते रहिए और सीखते रहिए everything for graphic designing every day. एक और चीज़, लास्ट चीज़ मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि आपने ये देखें, हमें चलो बैकग्राउंड्स तो चलो यहाँ तक तो हमने दे दिया, बट इसका भी हमें बैकग्राउंड जो यहाँ पर ये चीज़ का बैकग्राउंड आ रहा है ये भी हमें चेंज करना है। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसके ऊपर डबल क्लिक करते हैं तो यहाँ पर कुछ वो सिंपल सिंपल ही है सब। ओके, तो हमें जो है वो इसका सब का एक कलर रखना है, तो उसके लिए आपको इसी लेयर बैकग्राउंड वाले लेयर के ऊपर यहाँ से ब्लेंडिंग ऑप्शन में जाना है, राइट क्लिक करके, एंड यहाँ से कलर ओवरले, और यहाँ से आप कोई भी ऐसा कलर दे सकते हैं जो भी आपको अच्छा लगे, ठीक है। तो जैसे कि ये वाला कलर सेलेक्ट है तो इसको हम थोड़ा सा लाइट कर देते हैं, यस थोड़ा सा लाइट या इतना, तो इससे बैकग्राउंड वाला भी कलर रहेगा और ये कलर भी थोड़ा सा बेटर लगेगा। मतलब ऐसा कुछ भी करना चाहते हैं आप तो ठीक है, बाकी आप नहीं करना चाहते तो ठीक है, वही वाइट वाला है तो वही रहने दे, सिंपल। तो कलर चेंज करना चाहते हैं तो मैंने हर चीज़ आपको अकॉर्डिंग हर चीज़ मैंने बता दी है, बाकी आप कुछ भी इसके अंदर एडिट कर सकते हैं। तो अभी ही दो हज़ार चौबीस के लिए calendar आप रेडी कर सकते हैं। इसके ये वीडियो आपको पसंद आया तो थैंक्स करने के लिए नीचे वीडियो को लाइक ज़रूर करें, नीचे कमेंट्स ज़रूर करें या आपको वीडियो कैसा लगा। और आपको टाइम से पहले इस बार जो है वो मैंने ब्रिलियंट जो है वो calendar SHARE कर दिया है। उम्मीद है कि ज़बरदस्त और अमेजिंग होगा और क्रिएट करना भी आपको बताया। Thank you so much for watching. अल्लाह हाफिज़।